हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आज की वीडियो में बनाने वाली हूं गुलकन के लड़ू जो कि बहुत ही स्वाधिस्ट होते हैं और फटा-फट से बन जाते हैं जिसको बनाने के लिए आपको गहस जलाने की भी जरुरत नहीं है हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ कलपना मिश्रा और आप देख रहे हैं पक्वान बित कलपना अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करें साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो के लिए लुटे हैं और आधा में इसको ड लेंगे यह है दो कटोरी यह हैं एक कटोरी मिल्क पावडर इसी कटोरी से मैंने दो कटोरी लिया ओँए था नारamı ओलक बुरादा और एक कटोरी मिल्क पावडर और थोड़ा सा यह खाली ही है हमारा तो सी भुद्याजित हूँ पाउडर सुगर जो मैंने घर में बनाया है उसका थोड़ा सा क्योंकि गुलकंद भी मीठा होता है तो उसे हम थोड़ा सा ही कम लेंगे उससे और यह है गुलकंद जो मैं इसमें मिलाऊंगे इसको अब हम अच्छी करीके से मिला लेंगे जितना मैंने पाउडर सुगर लिया था उतना ही मैंने कुलकंद लिया था हम इसमें डालेंगेगे यह हाज रिभies alkallar को डालने से ठोड़ा सा तुमालने लगने लगता है कि दिखिए कितना प्यारा कलर आया है एक दम रोज के तरह जैसे गुलाब होता हमारा से मुषी एक वही कलर आया है और खुजबू भी बहुत सुंदर आ रही है तो कि गुलकंद बहुत सुंदर से खुजबू आती न उसमें वही खुजबू फैल गई है पुरा इसको खाने पर ना पहुत सुंदर एक दम ताजगी सी आ जाती है अब इसका हम लड़ू बना लेंगे अब देखिए ऐसे ही हम सारे लड़ू बना लेंगे आप छोटा बड़ा कैसे बनाते हैं वह आप देख लीजिए मैं अभी इतना ही बड़ा बना रही हूं हमारे लड़ू बन के तयार हो गए हैं आप लोग भी इसे बना के तयार करिए अब आप लोग इसको डेकोरेट करने के लिए ड्राइ फूट से इसको डेकोरेट करिए यह आप ऐसे डेकोरेट करना चाहते हैं वैसे कर लीजिए हमारे लड़ू बन के तयार हो गए हैं आप लोग भी ऐसे बना के देखिए एक बार यह ऐसे करना है बिल्कुल मत भूलिए थैंक यू सो मच करता जो अब बखिए, बाद कर दो हो कि अधिया, कि अधिया जाओ है, बाद कर दोटाई है